श्री श्रीमत एसी भक्तिवेदान्त स्वामी परुपद इस आंदोलन के प्रनेता और अपने जीवन के अंतिम प्षणों तक इसकी आधार शिला। विश्व के लाखों व्यक्तियों तक इन्होंने ये आंदोलन पहुंच जाया। बिना किसी व्यक्तिकत स्वार्थ के भगवान श्री कृष्ण भावना का प्रसार करने के लिए इन्होंने उस परम पिदा की भक्ति भाव से सेवा की। आंदोलन से समाहित रहने पर भी लोगों का ध्यान इनकी उपलब्धियों तथा आधर्श चरित्र की ओर गया। विश्व के विद्वानों और धर्म गुरूओं ने इनके योगदान को सराहा। लाखों लोगों ने अपने प्रेम पुरित मन से इन्हें अपना प्रियमित्र शुभजिन तक स्विकार किया। श्रीलु प्रभुपाद की पुर्णिस्मृति में इनके शिश्यों ने अमरीखा में पश्चिम वर्जीनिया की पाहलियों पर एक अध्वती हिस्मारक बनाया। जहां आज लाकों यात्री हर वर्ष जाते हैं। जिनके विखरे जीवन को श्रीलु प्रभुपाद में समारा था। वे लोग अन्य विधियों से भी इनके प्रती अपना स्नेह, श्रद्धा और सम्मान व्यक्त करते हैं। कृष्ण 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 का स्मर्णू यह मूलमंत्र सदियों से भारत की आध्यात्मिक संस्कृति का लक्ष रहा है। आज भी भगवान श्री कृष्ण का स्मारण, शिल्पकला, मृत्य, नाट्य और दर्शन की अध्भुत प्रधिवाह के रूप में किया जाता है। कलकत्ता 1896 भारत की राजधानी और अंग्रेजी सामराज्य का मुकुट। विशाल भवनों, विस्तृत सलकों और मनोरम उध्यानों का संगम। यही वो नगर है जहां अभय चरणारविंद भक्ति वेदान्त स्वामी का जन्म हुआ। इनके संपन्य परिवार का लक्ष व्यापार्था परंतु यह स्वयम जन्म से ही भगवान श्रीकृष्ण के परमभक्त थे। अपने बाल्यकाल से ही वे अपने पिता के साथ राधाकृष्ण मंदिर में नीमित जाते थे। चार वर्ष के होते होते वे अपनी इच्छा से अपने ही घर में श्री राधाकृष्ण की पूजा करने लगे थे। भगवान श्रीकृष्ण की स्तुति में जब परंपरागत रथयात्रा निकलती तो अभैशर्ण भक्ति विभल हो जाते। फिर ये अपने पिता की सहायता से रथयात्रा का उत्सम अपने घर में ही मनाते हैं। आठ वर्ष की आयू में अभैचरनल पास के मुट्रिलाल सील स्कूल में प्रवेश लेते हैं। और सनातक उपाधी के लिए कलकत्ता के प्रतिष्ठित महा विध्यालय स्कॉर्टिस चर्च कॉलेज के विध्यार्थी बनते हैं। उन दिनों महत्मा गांधी सारे देश में अंग्रेजों के विरुद्ध भहिशकार आंदोलन की तैयारी कर रहे थे। भारती संस्कृति एवें भारतियों के प्रति अंग्रेजों की दमन नीत की प्रतिक्रिया अभैशरन के समवेदन शील मन पर भी होती है। वो प्रारम्व से ही गांधी जी के सांदोलन के समर्थिक बन जाते हैं। परंतु 1922 में अभैशरन भगवान श्री कृष्ण के अनन्य भक्त श्रील भक्ते सिद्धान्त सरस्वतिगो स्वामी के संपर्क में आते हैं। और उनके जीवन का मार्ग बदल जाता है। श्रील भक्ते सिद्धान्त स्वयम आध्यात्मिक गुरुजनों की उस शिश्य परंपरा में से थे जिसका संबंद भगवान श्रीकृष्ण से है। वे अभयचरन के मन पर ये हंकित करते हैं कि देश का उत्थान भगवान श्रीकृष्ण के आध्यात्मिक संदेश द्वारा ही संभव है। इस से अधिक महत्पूर्ण और कुछ नहीं है। वे अभयचरण को परामर्ष देते हैं कि भगवान श्री कृष्ण भावना का पश्चिमी देशों में प्रसार करें अभयचरण सुनते हैं और अत्यंत प्रभावित होते हैं इस समय तक अभयचरण का परिवार बढ़ जाता है वे इलाहबाद जाते हैं और वहाँ एक आउश्दाहलाई सफलता पूर्वक चलाते हैं इस उत्तरदायत्यु के भीज भी उनके मन में अपने आध्यात्मिक गुरु के शब्द निरंतर गूंशते रहते हैं 1933 में वे श्रीछब भक्त चिध्धान्त सरस्वति गोष्वामी के शिष्ष बनते हैं जो उनके विशाए में टिपणी करते हैं अवसर मिलते ही यह भक्त सब कुछ करेगा तीन वर्ष बाद श्रील भक्ति सिध्धान्त भवतिक जगत से विदा लेते हैं परंत विदा लेने के पूर्व अभय चरण को स्मरण कराते हैं अपना धर्मो पदेश अंग्रेजी के माध्यम से देना 1944 में वे पाक्षिक पत्र बैक टू गॉड हेड का प्रकाशन और वितरन स्वयम अकेले प्रारंभ करते हैं बैक टू गॉड हेड का प्रथम अंग्र युद्ध की विभीशिका का चित्र प्रुस्तित करता है पत्र में यह स्वर स्परष्ट है कि विश्व के लोग शांती चाहते हैं भगवान के विना भगवत सामराज्य चाहते हैं वास्तों में जब तक हमने स्वार्थ भाव से हरिमय नहीं होंगे तब तक हमारी शांतीयों जनाएं अस्फल होती रहेंगी युद्ध के परशात अभैचर्ण जांसी पहुँचकर एक भक्त संग की स्थापना करते हैं अंतर राश्ट्रिय संगठन की नियमा वली भी तैयार करते हैं जिसके अनुसार सदस्यों के लिए शांतिमय तथा हरिसमर्पित जीवन अनिवार्य है उनके प्रथम शिश्य आचारी प्रभाकर इस प्रकार उनका स्मर्ण करते हैं दिख्षा लेने के लिए उन्होंने प्रश्ण किया यदि तुम सिगरेट पीते हो तो छोड़ दो यदि तुम तामस आहार करते हो तो छोड़ दो और मदिरा मन से आदी खाते हो तो छोड़ दो मैं तुम्हें अपना शिश्य बना सकता हूँ ऐसे लोग बहुत कम मिले और वे लोग सब चले रहे तब उन्होंने कहा कि इस देश में अभी कृष्ण भावना का विश्तार नहीं मुझे इस देश से बाहर जाना होगा वहाँ लोग मुझे मिलेंगे जब लौट कराऊंगा तो फिर इस देश में कृष्ण भावना का काम चले रहा परंपराओं के अनुसार पच्वन वर्ष की आयू में अभै चरन पारिवारिक जीवन से मुक्त होते हैं और उसके पांच वर्ष बाद सन्यास ग्रहन करते हैं अब वे एसी भक्तिवेदांत स्वामी के नाम से जाने जाते हैं उनका निवास व्रंदावन में स्थित मध्य योगीन श्री राधादा मुदर मंदिर है जहां वे एकाकी अपने गंफीर अध्ययन वा लेखन में लगे हैं यह व्रंदावन ही था जहां पचास सद्यों पूर्व भगवान श्री कर्शुन ने अपनी लीला का प्रदर्शन किया था और तभी से साधुजन इस भूमी को संसार की पवित्रतम भूमी मान कर पूजते हैं यहां के अन्य भक्तों की तरह भक्ति वेदान्त स्वामी विरक्त होने की बात नहीं सोचते उन्हें तो व्रंदावन की पावन भूमी जब पूजन और लेखन की प्रेरना देती है अध्यात्मबाद के पुनर जागरण का वईदिक मार्ग कहते हैं अपने इस कारी के बीच वेवरंदावन से दिल्ली जाते हैं और अपने ग्रंथों तथा पत्रिका का मुद्रन कारी कराते हैं यात्रा में समय नष्ट होता है असुविधाएं भी होती हैं परन्तु भक्ति वेदान्त स्वामी इसे भी अपने भवगान श्री कृष्ण की सिवा में समर्फित अपने अध्यात्म उद्देश्य का एक अंग मानते हैं वे लिखते हैं हमारे नेताओं ने चतुराई से भारती अध्यात्म के कोर्ष को एक और रग दिया है और पाश्यात्य भावतिकता का अनुकरण कर रहे हैं इसके कारण जनमानस अधिक दुखी है क्योंकि मानव जीवन में आध्यात्मिक पक्ष से अधिक महत्पूर्ण और कुछ भी नहीं है डिल्ली में भक्ति वेदानत स्वामी बैक टू गॉड हेट की प्रतियां स्वयम वितरित करते हैं और जो भी थोड़ा सा अनुदान मिलता है उससे प्रकाशन को जीवित रखने के लिए संगर्ष करते हैं वे अपने मुद्रक सुरेंद्र कुमार जैन से नीमित मिलते हैं श्री जैन उनके विशाय में कहते हैं फरवरी 1956 में पहली बार मैं प्रभुपाद जी से मिला वो मेरे पास बैक टू गॉड हेट के मुद्रण के संबंध में आये थे मैंने अनभव किया कि रुपए जमा करना उनके लिए कठिन है वो मेरे प्रेस में प्राया रोज ही आते और मुद्रण पूरा होने पर सारा काम भी स्वयम ही करते वो एक समर्पित व्यक्ती थे और बात के धनी जब कभी वे मुद्रण की राशन नहीं दे पाते तो मैं उनसे कहता आप ये सब क्यों करते हैं इसे बंद कर दीजिए और वे गंभीरता से उत्तर देते नहीं ये तो मेरे जीवन का लक्ष है सुरेंद्र कुमार जी आप एक दिन देखेंगे कि मैं अपने लक्ष तक पहुँच गया 1964 तक भक्ति वेदान्त स्वामी श्रेमत भागवतम के तीन भागपूरे करते हैं ततकालिन प्रदान मंत्री श्रीलाल बहदुर शास्त्री उनकी इस लगन को सराहते हैं और सुझाव देते हैं कि उनके ये ग्रंथ देश के सभी पुस्तकालायों में रखे जाएं सिंधिया जहाजरानी कंपनी की अध्धक्षा सुमति मुरार जी उनके प्रकाशनों के लिए आर्थिक सहायता देती हैं और उनकी अमेरिका यात्रा का प्रबंद करती हैं सुमति मुरार जी के शब्दों में और एक दिन उन्होंने मुझसे अमेरिका जाने की इच्छा प्रकट की मुझे आश्यर हुआ मैंने कहा स्वामी जी आप वहां मज जाईए आप व्रद्ध हो गए हैं वहां की सर्दी आप सेहन नहीं कर पाएंगे फिर भी उन्होंने अपनी इच्छा नहीं बदली इसलिए मैं मान गई मैंने जल दूद जहाज से उनकी यात्रा का प्रबंध कर दिया जल यात्रा के समय जिस दिन उनका जहाज स्वेज में था उसी दिन भगवान श्री कृष्ण का जन्म दिन था उन्होंने जहाज के सभी यात्रियों, चालकों तथा अधिकारियों को एकत्र किया उन्हें श्लोक सुनाए और प्रसाद बांटा भक्ति वेदान्त स्वामी एकाकी याचक की भाँती लगभग आधा विश्रब्रमन करते हैं इस समय उनकी पूझी भगवान श्री कृष्ण का अलवकिक संदेश और हरी नाम में उनकी आस्था है जलदूत की यात्रा उनके लिए कठिन परिक्षा सिद्ध होती है भक्ति वेदान्त स्वामी समुद्री जलरोक से पीलित होते हैं उनकी छाती में असई पीला होती है दो दिनों में दो बार हर्दयागात होता है परंत वे धीरे धीरे स्वस्त होते हैं और लिखते हैं आज मुझे अच्छा लग रहा है परंत प्रंधावन से आलग होना मुझे खल रहा है मेरे पास कोई योग्यता नहीं फिर भी इन संकटों के बीच मुझे अपने आध्यात्मिक गुरु की आज्या का पालन करना है 17 सितंबर 1965 जल्दूत बोस्टन बंदरगाह के तड़ पर रुखता है जाहस पर ही भक्ति वेदान्त स्वामी लिखते हैं मेरे आराध्य भगवान श्री क्रश्न आपकी इस शुद्र व्यक्ति पर असीम क्रपा है परन्त मैं ये नहीं जानता आप मुझे यहां क्यों लाए यहां के अधिकतर लोग जीवन की भावतिक्ता में डूबे हैं मैं किस भावति उन तक आपका संदेश पहुचाऊंगा मैं तो केवला आपके शब्द दोहरा सकता हूँ यदि आप चाहें तो मेरी वानी को ऐसी शक्ति दें ताकि मैं अपनी बातुने समझा सकूँ न मैं भक्त हूँ न मेरे पास ज्यान है परंत मुझे आपके पावन नाम पर विश्वास है यदि आपकी दया होगी तभी मैं अपना नाम भक्ति वेदान्त सार्थक कर पाऊंगा और इसके बाद वे हस्ताक्षर करते हैं अत्यन्त दीन ही नुभिखशुक एसी भक्ति वेदान्त स्वामी भक्ति वेदान्त स्वामी सर्वप्रथम बटल पेंसिल्वानिया में रुखते हैं अपने एक मित्र के पुतर गोपाल अगरवाल और उनकी पतनी सैली के मकान को अपना निवास बनाते हैं सैली के शब्दों में स्वामी मेरे ससुर के मित्र थे मेरे ससुर श्री अगरबाल भारत में आगरा के निवासी थे उनके कहने पर मैंने स्वामी को सहयोग दिया वे आधी रात की समय हमारे घर आए और लगभग एक माह हमारे साथ बटलर में रहे मैंने उन्हें अपने ससुर की तरह ही स्नेह और सम्मान दिया वे भावक और दयालू थे वास्तों में मैंने अपने जीवन में वैसा असाधहरन व्यक्ति नहीं देखा स्वामी जी के पास गिनी चुनी वस्तु में थी पीट पर थोड़े से कपले, एक टाइप राइटर, कुछ पुस्तकें तथा एक ठैली में अनाच, बस यही उनका सामान था कल्पना कीजिए, विश्व के दूसरे छोर पर आए व्यक्ति के पास बस इतना सामान परन्तु मैंने अनुभव किया, कि उनके भीतर बहुत कुछ था स्वामी जी अपने साथ एक छोटी कडाही भी लाये थे वे हंसे थे, खूब हंसे थे, ऐसी हंसी जो निश्चल होती है, सारे विश्व को मुह लेती है, उनके एक माह के संपर्क में मुझे ऐसा आनंद मिला, जैसा आनंद पाने की कामना मैं हमेशा करती हूँ बटलर में भक्ति वेदान्त सुविधा पूर्वक रहते थे, परंतु उन्होंने सोचा कि विश्व का सर्वर श्रेश्व दर्शन भगवान श्री कृष्णी की भावना का प्रसार विश्व के श्रेश्वतम नगर नियूवार्क से प्रारंप किया जाए वे वहाँ से हंड्रेट वेस्ट में 72 में मार्ग पर रहने आते हैं तीन माह पर शाथ उनका टाइप राइटर तथा अनुवाद के लिए उपयोगी टेप रिकॉर्डर चोरी हो जाता है बग्ति वेदान्त स्वामी ने बाद में कहा मैं संकट उठाकर अमेरिका आया शरीर शिथिल और जीवन का अंतिम चरण कभी ये भी नहीं सूचता कि कहा नहूं और फिर उसके उपर वहाँ का भयानक शीत यों तो मैं एक वर्ष अकेला था परन्तु मैंने अकेले पन का कभी अनुभव नहीं किया मुझे यह आभास होता रहता था कि मेरे आध्यात्म गुरु मेरे समीप हैं इसलिए सारी कट्राईयां होते हुए भी मैंने अपना उत्साह नहीं खोया भक्ति वेदान्त स्वामी अमेरिका उस दर्शक में पहुँचे जिर सारे वाथावर्ण में असंतोष व्याप्त था जाति भेद को लेकर वियत नाम में चल रही युद्ध के प्रती असंतोष था असंतोष उन स्वार्थ में नीतियों के कारण भी था जो देश-विदेश में चलाई जा रही थी तो श्रासन से निराश होकर महा के तरुनों ने एक विरोधी संस्कृत का सूतुर पात किया था जब भक्ति वेदान्त स्वामी अमेरिका पहुँचे महा तक कालेन पर इस्थित के प्रती एक विद्रोह था और लोग विकल्ट की खोज में लगे थे भक्ति वेदान्त स्वामी कुछ दिन भावेरी में अपने एक मित्र के घर में कोठी में रहते हैं मुकुंद स्वामी जो इस समय उनकी कक्षाओं में उपस्थित रहते थे अपनी प्रथम भेंट के विशा में कहते हैं मुकुंद स्वामी के शब्दों में वो बहुत मोटे कांच का शश्मा लगाते थे और एक संस्कृत की पुस्तक सदाईव उनके सामने खुली रहती थी उनकी वानी गंभीर थी जो प्रतिध्वनित होती थी वे साधिकार बोलते थे और उनका संस्कृत श्लोगों का पाठ मधुर होता था स्पष्ट रूप से वे अद्धुदी विद्वान थे भव्य विक्तित्तु था परन्तो रहने का स्थान जानकर मुझे उनके प्रतिवत सुकता हुई बावेरी न्यूयर्क में अतन साधरन स्थल था इसके बाद चर्चा के लिए मैं उनसे मिला मैं खड़ा था और वो मेरी तरब देख रहे थे एक अबोध बालक की तरह मैंने अन्भव किया वो मुझे समय दे पाएंगे वैसे भी उन्हें समय की कमी नहीं थी मैंने प्रशन किये उन्होंने उत्तर दिये इसके कुछ दिनों बाद भी पड़ोस के सेकेंड एविन्यू में चले आए हमने उनकी साहेता की और उन्हें एक छोटा सा स्थान रहने को मिल गया जिसमें पीछे की ओर एक स्वतंतर कमरा था और सामने एक दुकान की रूप रेखा उसके कुछी दिनों बाद ये दुकान का भ्रम कराने वाला सेकेंड एविन्यू जो न्यूवयर के लोवर इस साइड में था और चारों और हिप्पियों से गिरा था एक भविश्री कृष्ण मंदिर में परिवर्टित हो गया मुझे स्मरल है वहाँ एलन गिल्सबर्ग ने आना शुरू किया था उनका लोवर इस साइड में आना ही उनके सामाजिक मूल यंकन का प्रमान था महा की परिपाटी थी के स्वामी, योगी और महत्तपूर्ण गुरुजन शहर के उस ओर ठहरते थे जहां उन्हें पूंजी पत्यों का साहयोग और साहयता मिलती थी उसी ओर एक शांदार भवन में कृष्ण मूर्ती रहते हैं और फ्रांस में बनी सामग्री का उप्योग करते हैं भग्ति वेदान्त स्वामी का स्थान तो कलकत्ते की गलियों का स्मरन कराता है वहां तो हिप्पी भी हैं, जो कलकत्ते में नहीं वास्तों में वे उपयुक्त स्थान पर ज्ञान का प्रकाश और आत्मा का संगीत ला रहे हैं यही उसकी आवर्शक्ता है उस स्थान की एक विशेषता और है संसाट के दशक में वो बहुत धिकता का केंद्र था और अब लगता है कि बहुत धिकता महा लोट रही प्रिस्खते पार आत्म प्रिकता आत्म प्रिकता इअनमा नु lata प्रेष्ण आर्ब देखिल नमर्कामर्मार्टाब आर्यक्रिष्ण प्रफ़ ट्रिर्फृ। मुझे एक मित्र ने सूचना दी कि टॉमकिन्स स्क्वेर में तृतिय गुरुवार को एक स्ने हुच सब है मुझे याद आया कि मैं भी किसी योग्य गुरु की खोज में हूँ तो मुझे भगवान श्री कृष्ट ने महां भीज दिया मैं उनसे मिला कुछ प्रारंब्र के अउपचा रिकता हुई और मैंने समझ लिया कि स्वामी जी के मन में कुछ आवश्य है श्री लप्रभपाद के शब्दों में मैं सितंबर 1965 में अमेरिका आया सडकों पे भटक रहा था कुछ बालकों ने मुझे देखा और धीरे धीरे मेरे पास आये मेरा उद्देश्य भगवान श्री चैतन ने का दर्शन समझाना है जबकि आध्यात्मिक ध्वनियों से मानसिक विकार दूर होते हैं ये ध्वनिया आत्मा की गहराई से निकलती हैं अत्येव इनका प्रभाव सब पर एक सा होता है चाहे वो किसी भी भाशा देश अत्वाज्याति का हो बाद में भग्य वेदानत स्वामी ने लिखा भगवान श्री कुछ योजना बना रहे थे तभी तो तुम सब एक एक करके मेरे पास आए तुम सब निश्कपट हो अत्यों भगवान श्री कृष्ण भावना का आत्मसाथ कर सकोगे अब मैं समस्ता हूँ वो सब चमतकार था अन्य था एक व्रद्ध जो पुस्तकें बेज कर शुदा शांद करता हो जिसके पास जीवित रहने के साधन भी न हूँ वो कैसे भवतिक्ता में डूबे समाज में भगवान की भावना का प्रवेश कर सकता है भग्ति वेदान्त स्वामी के लिए ये सुखत समय था एक तरुन की तरह गाते बोलते वे हरे कृष्णा अंदोलन जनता के समक्षिराते हैं पुद्यानों में जाब करके, बेक टु गॉड हिट की प्रतियां वितरित करके, रविवार को निश्शुल्क प्रसाद भोज आयोजित करके, वे असंख्य लोगों को आकर्शित करते हैं धविश्य के लिए उनकी आशा बलवती होती है, उसके प्रसार के आसारस परष्ट होते हैं हरे कृष्णा अंदोलन पनफने लगता है 1967 के वसंथ में मुझे कुछ व्यक्तियों ने नियूयर्क के समाचार पत्रों की कत्र ने दी उनमें नियूयर्क में आये एक स्वामी का वल्लेग था, अते हूं मैं उन से मिलने और उनके अंदोलन को समझने वह गया, मैं पहले के शिष्चियों से मिला, और मैं इसपक्ष्ट कहूँ, भक्ति वेदानतु स्वामी के और अन्यमितता और दूसरी और संपूर्ण समर्पन तब तक नहीं समझ पाया जब तक मैं भक्ति वेदानति स्वामी से नहीं मिला और जब मंदिर में कई बार जाने के बाद उनसे मिला तब मैंने इस पश्टता जाना कि केवल इन ही के कारण या अंदूलन प्रगति कर रहा ह आज शटकी बात तो ये थी कि वे स्वयम को इन गतियों का केंदर नहीं बताते थे उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि अमुक काम मेरे लिए करो वो हमेशा कहते कि मुझे और आपको ये काम भगवान श्री कृष्ण के लिए करना चाहिए वो प्राया ऐसे काम कहते थे जो करने वालों को असंभल वक्ते थे उन्होंने अपने एक प्रारंभिक शिष्षी से एक पत्रिका शुरू करने के लिए कहा उसने पत्रिकाएं पढ़ी थी परन्तु पत्रिका के प्रकाशन से वो आनभेग गया था उसने कहा मैं ये कैसे करूँगा भक्ति वेदान स्वामी ने उतर दिया भगवान श्री कृष्ण तुमारी सहायता करेंगे फिर भी वो भाई भीत था ना उसके संपर्क थे ना उसमें लोगों का विश्वास जीतने के ख्शमता थी परंत स्वामी जी उसमें विश्वास जगाते हैं कहते हैं भगवान श्री कृष्ण ही मार्ग दर्शक हैं वे ही आगे बढ़ाएंगे और वे ही हरिकारी करने की शक्ती भी देंगे भक्ति वेदान तो स्वामी न्यूयर्क के नहीं हुए थे, वे तो केवल भगवान श्री कृष्ण के थे, इसलिए जब उनके अनुयाईी उन्हें सैन फ्रेंसिस्को बुलाते हैं, तो वह वहां भी पहुंच जाते हैं, महा के निर्द्वन्द तरुनों को भगवान श्री कृष्ण के विशय में बतलाते हैं, उनकी पुरातन संस्कृति, उनका आध्यात्मिक भोजन, उनका हर्दय गत्याप और सदाईव उच्च आदर्शों का महत्त्यो समझाते हैं, फलस्वरूप हिप्पी आंदोलन के केंद्र हेट एश्बरी गोल्डन गेट पार्क जैसे स्थान पर हरे कृष्ण का मंत्र गूंज उठता है, मंत्र की गूंज में अध्विती शक्ती और प्रभाव स्पष्ट द्रिष्टी गोचर होता है, न्यू यॉर्क में भक्ति वेदान्त स्वामी निश्कपट अनुव्याईयों को एकत्र करते हैं, और हरे कृष्ण अंदोलन गतिमय होने लगता है, भक्ति वेदान्त स्वामी को लोग सम्मान से प्रभुपाद कहने लगते हैं, जिसका आर्थ उन चरणों से है, जनके समीप गुरुजन भी बैठते हैं, मौन्ट्रियल से प्रभुपाद छे शिश्यों को मंदिर की स्थापना के लिए लंडन भेजते हैं, यह मुना देवी दासी स्मरन करती हैं, तो हम लोग लंडन पहुचें, हमारे पास रहने का कोई स्थान नहीं था, हम भगवान श्री कृष्ण पर पूरी तरह निर्भर थे, हमारे पास वो उत्सा था जो श्री लप्रभुपाद ने हमें मौन्ट्रियल में प्रदान किया था, वही विश्वास और उत्साह लिए, हम जॉर्ज हैरिचन के पास गए, जो उस समय बीटल्स के सदस्य थे, वो इतने मनहोर व्यक्ति थे, कि हरे कृष्ण मंत्र को सुनते ही हमसे घुल मिल गए, और बोले हम उस मंत्र का रिकॉर्ड बनाएंगे, हमने रिकॉर्ड तैयार किया, उन्होंने इसमें पारशुर संगीत भी दिया, रिकॉर्ड जनता के मद्धी आया, और एपल ने हमारे भ्रमन का कारीकर्म बनाया, हम जर्मनी और फ्रांस गए दूर दर्शन ने हमारे कारिक्रम को समय दिया संडे टाइम्स पत्र ने हम पर आलेख प्रकाशित करने की च्छा प्रकट की और हमने श्रील प्रभुपाद को तार से सूचित किया कृष्ण भावना से लंदन जकेत कृष्ण भावना की दार्शन की यश से प्रभावित होकर जो भी श्रील प्रभुपाद के पास शिश्य होने आता था वो इसे स्विकार करते थे हिंदों की कट्रता के आधार पर नहीं वरन योग्यता और सच्चाई के आधार पर उसे ग्रहन करते थे भारती आध्यात्मिक जीवन के एतिहास में आज तक ऐसा नहीं हुआ इस दुरुष्टर कारी की ओर किसी ने साहस भी नहीं किया कि पास्चाद देशवासियों को परिवर्तित कर उन्हें पूरी तरह भगवान श्री कृष्ण का भग्त बनाए परन्तु अपनी अतुल्नी आध्यात्मिक शक्ती और इश्वरीय क्रपा से वे सफल हुए ऐसे सफल हुए जैसी उन्हें स्वैम भी आशा नहीं थी ये आंदोलन कितना पुराना है आईतिहासिक दृष्टिकोंड से ये लगभग पाँच हजार वर्ष पुराना है पाशत देशों की तरुन पीढ़ी निराश और कुंठित है एप प्यांदोलन इसका प्रवान है इसलिए जब उन्होंने कोई बास्तवी का आधार पाया तो उसे ग्रहन कर लिया यदि संपूर्ण संयुक्त राज ये श्री कृष्ण पर उतना ही विश्वास करने लगे जितना आप करते हैं तो इस देश का क्या होगा इसमें क्या परिवर्तन होगा लोग अत्यंत प्रसनता और शांती से रहेंगे उसके बाद यहां हिप्पी नहीं रहेंगे आप हिप्पी किसे कहते हैं वो जो धूमरुबान करता है आप मुझसे अधिक जानते हैं कुछ असामान विलक्षन श्री लोप्रभुपात का अपने शिश्वों के प्रत समर्पन देखकर ही मुझे प्रेरणा मिली थी अपने शिश्यों के साथ रहने में उन्हें महान सुख मिलता था ये बात नहीं थी कि वे अनेक शिश्य बनाते थे और फिर उन्हें अपने कारियों में लगाते थे वास्तों में हम उनके लिए जितना कारी करते थे उससे अधिक वे हमारे लिए करते थे यात्रा के समय उनके साथ रहकर मने देखा है वे हमारे लिए कितना त्याग करते थे अपनी बीमारी के समय भी वर्शिक्षा देते थे हम लोगों के लिए चिंतित रहते थे हमारे कारी कलापों की जानकारी लेते थे और एक एक शिश्य के विशय में बूस्ते थे हमारी व्यक्तिकत आवश्यक्ताओं के लिए भी समय निकालते थे प्रभुपाद हम लोगों से प्रत्यक नहीं थे उनकी इच्छा थी कि हम लोग उन्हें उस स्नेह का प्रतिदान दें जो स्नेह वो हमेशा हमें देते थे और जब हम उनके स्फरूत का प्रतिदान उने देते थे तो हमें उनका स्नेह और भी अधिक मिलता था जहां तक मेरे व्यक्तिकत अनुभवों का संबंद है मैंने श्री लप्रभुपाद में एक ऐसा व्यक्तिकत पाया है जिस पर मैं अपना सब कुछ सच्चाई से बलिदान कर सकता हूँ श्रील प्रुभपाद के दृश्रिकोन से भगवान श्री कृष्ण भावना ना कोई विश्राम के ख्षणों का दर्शन है और ना ही कुछ समय का धर्म वो तो जीवन के आवाध गती है अविरल धारा है वो श्रेश्रतम संस्क्रिथी भी है जो मनुष्य की राजनाईतिक आर्थिक तथा सामाजिक समस्याओं का अंत कर सकती है अपने इस स्वपन को साकार करने के लिए श्रील प्रभुपाद बाराह वर्षों में विश्चुकी परिक्रमा 14 बार करते हैं और अपने अनुयाईयों को प्रेरना देते हैं जिग्यासूं से भगवान श्रीकृष्ट भावना पर चर्चा करते हैं श्रील प्रभुपाद के शब्दों में बास्तों में हमारी व्यक्तिकत निध्य कुछ नहीं है जो है सब भगवान का है हमने भगवान की निध्य चुराई है और उस पर अपना अधिकार जताते हैं जैसे आउस्ट्रेलिया वहां अंग्रेज आये पर क्या आउस्ट्रेलिया अंग्रेजों की संपत्ति है वो तो पहले से ही वहाँ था अमेरिका भी था और जब सब कुछ नष्ट हो जाएगा तब भी वो रहेगा इस सत्य के बीच हम आते हैं और अपना अधिकार जता कर कहते हैं ये संपत्ति हमारी है और फिर जगरते भी हैं भागवान श्रीकृष्ण भावना की परंपराओं को पूर्म वयवह के साथ पुनह जाग्रित करने के लिए प्रभुपाद एक ऐसे क्रशक समाज की कलपना करते हैं जिसका केंद्र भागवान हो सर्वप्रथम ऐसा समाज वो पश्रीमी वर्जीनिया की पाहली पर प्रारं भागवान श्रीकृष्ण के वरंदावन का स्मरल कर नया वरंदावन नाम देते हैं 1970 में श्रील प्रभुपाद डेलास टेकसास में भागवान श्रीकृष्ण भावना पर आधारित प्राथमिक्षाला प्रारंब करते हैं सत्स्वरूपदास गुर्स्वामी बतलाते हैं श्रील प्रभुपाद व्यावाहरीक्ता को ध्यान में रखकर प्रात्मिक्षाला प्रारंब करते हैं जिसमें बालक नीमित अध्यान के साथ आत्म बुद्ध का ग्यान भी पास सकें इसका ये अर्थ हुआ कि गुरुकुल परिपाटी अनुखी थी क्योंकि वहाँ श्रीक्षक स्वयम दुर्गणों से परे होता था आज के शिक्षा जगत में ऐसे शिक्षक पाना कठिन है जो अपनी सारी शिक्षणिक योग्विताओं के बावजूद यौन विक्रितियों, मद्यपान तथा धूमरपान से मुक्त हो परंत भगवान श्रीक्ष्ण भावना के शिक्षक के लिए यह अनिवार्य है कि वो स्वयम भक्ति के ऐसे धरातल पर हो जहां उसके विद्ध्यार्थी उसे आदर्श मान कर चलें जो शिक्षक कहता है उससे अधिक जो वो करता है उस सत्य से बारक शिक्षा ग्रहन करें उन्मुक करते हैं ताकि वे अध्यात्म के ख्श्यत्र में उन्नती कर सके है、、 वे कहते हैं भगवान श्रीकर्ष्ण के वल ज्यानेंद्रियों की साहेता से नहीं समझे जा सकते है परंत मूर्ति की रूप में वे स्वयम हमारे सामने प्रकट होने की कृपा करते हैं और हमारी सेवा स्वितार करते हैं जब हम मूर्ति की सुन्दर्ता की ओर आकरशित होंगे तब हमारे मन से भहुतिक वस्तुओं का आकरशन नश्टो हो जाएगा जो जो हम मूर्थी के सेवा करेंगे तियों तियों हमारे मन में भगवान के प्रती निष्ठा बढ़ती जाएगी और यही निष्ठा हमारे जीवन को सफल करेगी Melbourne, Australia में श्रील प्रभुपाद भगवान श्री कृष्ण के पावन अवतार भगवान श्री चैतन्य की आराधना करते हैं प्रभुपात के शब्दों में श्री चैतन्य महाप्रभु की असीम करपा से हमने आपके दिश में मूर्ति स्ठापना की है। आप भाग्यवान हैं कि श्री चैतन्य महाप्रभु आपके देश में प्रगठ हुए और अव्य आपको चिंता मुक्त होने का उपाय समझाएंगे। यही श्री चैतनी महाप्रभु का संदेश भी है हर व्यक्ति समस्याओं और चिंताओं से उल्जा है परंतु यदि वह चैतनी महाप्रभु के दर्शाय मार्ग पर चलेगा तो वह इन सारी आपदाओं से मुक्तो हो जाएगा इस युग में मनुष्य का बड़ा पतन हुआ है अते वो थान का मार्ग भी बड़ा ही सहज बतलाया गया है अरिनाम का जप ही सबका भाग्य विधाता है अमेरिका में आने के पांच वर्ष बाद तक श्रील प्रभुपाद भागवान श्री कृष्ण भावना का परिशय पास्षयत नागरीकों को कराते हैं जिसमें ग्रेहनियों से लगाकर हिप्पी और प्रशासक तक आते हैं उसके बाद नवंबर 1970 में विश्व भ्रमन के परश्यात वे अपने कुछ अनिवाईयों से हित दिल्ली आते हैं वहां के मेयर उनका स्वागत तो चैसे करते हैं जैसे घर लोटे किसी महान देश भक्त का किया जाता है प्रभपाद भगवान शैतन्य का ओधरन देते हैं भारत में जन्मन लेने वाले हर व्यक्ति का करतव्य है कि दूसरों के हित में भगवान श्रे कृष्ण भावना का प्रसार करे यही भारत का सबसे महान वईभव है और यही अनूठा उपहार वो विश्व को दे सकता है दिल्ली के मैदान में 30,000 भारती एकत्र होते हैं वे पाश्यात भक्तों को देखने और प्रभवपाद को सुनने के लिए उद्सुख है भावानंद गोस्वामी के शब्दों में भारत में ये परिवर्थन लाने और भागवान श्री कृष्ण भावना को पुनर जागरित करने के लिए ही प्रभवपाद ने योजना बनाई थी कि वे अपने साथ निर्थी करने वाले श्वेत हाती लाएं उन्होंने मुझसे कहा था जब मैं अपने शिश्यों के साथ भारत आऊं तो भारती ये मेरे निर्थी करने वाले श्वेत हातीयों को देखने अवश्याएंगे हमें प्रभुपाद के निर्थि करने वाले श्वेत हाती बनकर बड़ा आनन दाता है हमने उसे अपने पर प्रभुपाद की असीम अनुकमपा समझा कि उन्होंने हमें अपना निर्थि करने वाला श्वेत हाती समझा और हम भगवान श्रीक्रश्न भावना के भारत प्रसार में उनका सहयोग दे सके परश्यमी बंगाल के नवद्वी पुस्थान के एक जोतशी ने प्रुभुपाद का चितर देखा उनका भव्य चेहरा देखकर उसने भव्य शिवानी की थी इस व्यक्ति में ऐसी योगिता है कि वो सारे संसार को शान्ति पूर्वक रखने के लिए एक घर बना सकता है जब मैंने ये प्रुभुपाद से कहा तो बोले यही तो मेरा उद्देश्य है भगवान श्री कृष्ण भावना का भवन इतना विशाल है कि उसमें संपूर्ण विश्व शान्ति पूर्वक रह सकता है यद्य प्य हरे कृष्ण अंदोलन सारे विश्व में फैल रहा था फिर भी प्रुभुपाद उसका मूल भारत भून पर ही रखना चाहते हैं सामुहिक रूप से हरिनाम आंदोलन प्रारंब किया था मायवपुरु में भक्तों ने एक छोटा सा भूमिखंड खरीदा और उस पर अंतर राश्ट्री विश्रामगरे का निर्मान शुरू किया भवन निर्मान की कला से अनभिग्य मुठी भरभक्तों के लिए ये कारी कठिन था श्रील प्रभुपाद उन्हें निर्देश देते हैं प्रोथसाहित करते हैं हम अपने आवास के लिए घास की जोपली से संतुष्ठ हैं परंतु यदि हमारे पास केवल घास की जोपली ही हुई तो यहां कौन आएगा हम अपनी धर्ती को जितना ही अधिक सजाएंगे उतने ही अधिक लोग आकरशित होंगे प्रभुपाद यहां ज्यान का विशाल मंदिर बनवाना चाहते हैं जिसमें विश्रुकी बड़ी से बड़ी वेद्रशाला समा सके और उसके चारों और आध्यात्मिक नगर हो जिसमें पाटशालाएं दूखाने खेत और अनेको छोटे-छोटे मंदिर हों जिसमें भगवान श्री कृष्म की बंदना की जा सके अनेको लोग आते हैं, श्रील प्रभवाद के आंदोलन में सक्रिय सायोग देते हैं और उनके शिश्य बनते हैं प्रभवपाद समझाते हैं कि मंदिर के आसपास दिसमील की परीध में कोई भूका नहीं रहना चाहिए मार्च 1972 में भक्त इसकौन का प्रसाद वितरन अंदोलन प्रारम्भ करते हैं और प्रसाद तथा शाका आरी भोजन भगवान श्री कृष्म के नई विद्धि के पस्चात बांटते हैं जैसे ही मायापुर की योजना पूर्ण होती है प्रभुपाद छए महाद्वीपों से अपने शिश्यों को आमंत्रित करते हैं जिससे वे हर वर्ष भगवान श्री चैतन्य के जन्म दिवस्त समारोहु में एकत्र हो सके ब्रंदावन में श्रील प्रुभुपाद अपने शिश्यों की आयोजित यात्रा पर विभिन पवित्र स्थानों के दर्शन कराते हैं और स्वयम भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का वरणन करते हैं धत्यवना के निर्मल जल में स्नान का धन्य होते हैं प्रभुपाद देश की महानगरी बंबई में भूमिखंड प्राप्त करते हैं यद्यप्य उनके पास मंदिर के लिए छोटी सी जोपली थी फिर भी वे अंतर राश्ट्री संस्कृत केंद्र का स्वपन देखते हैं उनकी कामना है कि अधिक से अधिक लोग आध्यात्मिक जीवन का अम्रित पान कर सकें चाहे वो दार्शनिक तत्तों से हो चाहे आध्यात्मिक भोजन से वो तो यही चाहते हैं कि हर व्यक्ति प्रसंद रहे आशावान हो और शांती से जीवन व्यतीत कर सकें बंबई के एक वरिष्ट उद्योग पती डॉक्टर एंडी देसाई उन दिनों का इस्वरण करते हैं उन्हीं के शब्दों में 1971 से लगाकर 1977 की बीच मैं अन्युकू बार श्रील प्रुपात से मिला और हर बार मैंने उनमें दोश निकालने की गोशिश की उन्हें क्रोधित करने का प्रयास भी किया एक बार तुम्हें ने ये भी जानने का प्रयास किया कि लालची हैं या नहीं लेकिन मुझे कहीं सभलता नहीं मिली मैं उनमें कोई दोश नहीं निकाल पाया वास्तों में हम व्यापारी जीवन में या दैनिक जीवन में दूसरे व्यक्ति की कमजोरियों का पता लगाना चाहते हैं और व्यापार में उनकी कमजोरियों से लाब भी उठाते हैं परन्त ये एक ऐसे ही व्यक्ति थे जो कभी उत्तेजिती ही नहीं होते थे, उनमें ना किसी प्रकार की वासना थी और ना ही किसी प्रकार की लिपसा, द्वेश उनसे कोसों दूर था, उसके बाद उन छह वर्शों का अनुभव लेकर मैंने अनुभव किया कि वे अलगकिक शक धीरे-धीरे साकार हो रहे हैं, बंबई में संग मरमर का विशाल मंदिर, एक स्ट्रेज, एक भोजनाले, एक पुस्तकाले, तथा दो मीनारों वाला साथ मंजिलों का आश्रम, मायापुर में योजनापध्ध आध्यात्मिक नागर पनप रहा है, व्रंदावन में जनपरिय कृष्ण बलराम का मंदिर, एक अंतर राश्री आतितिग्रिह, तथा एक माध्यमिक शाला, प्रभुपात देखते हैं कि उनकी संस्था विश्व व्यापी मंदल का रूप ले रही है, जिसमें सौ से अधिक मंदिर, भोजनालाए, संस्थाएं, शालाएं, तथा कृषक समितियां हैं, भगवान श्री चैतन्य ने 500 वर्शों पूर्व भविश्यवानी की थी, कि एक दिन ऐसा आवर्श्या आएगा, जब भगवान श्री कृष्ण का नाम, विश्व के गाउं गाउं और नगर नगर में गूँचेगा, सत्तर के दशक्य मध्धि तक हरे कृष्ण घर घर में व्याप्त गया, प्रोफेसर कॉक्स के शब्दों में, जब मैं पहली बार हरे कृष्ण बहत्त से मिला, तो मुझे आज भी स्मरण है, मैं उसे देखकर आज शरी चकित हुआ था, उनका परिधान, उनका जाप और केश विहिंद सिर्ल सभी मुझे अनोखे लगे थे, पर जोजे मैं उस सांदोलन के संबंध में अधिकाधिक जानता गया, त्यों त्यों मेरी धारणा बदलती कहीं, उनके शिक्षा के तत्मों में मुझे वही भाव मिले, जो मेरी समझ के अनुसार इसाही मन में हैं, सारा जीवन, भाउतिक वस्तुओं के संग्रह का निशेद, प्रतियक जीव के प्रतिमंबता तथा प्यार, पीला आदी बांट कर प्रसंद रहने का संदेश, मैं इस बात से अधिक प्रभावित हूँ, कि किस प्रकार एक व्यक्ति की शिक्षा और उसके द्वारा लाई आध्यात्मिक परमपरा ने इतने व्यक्तियों को अपना लिया, मेरा निश्चित मत है कि उनका योगदान अत्यन्त महत्तुपूर्ण है और चिरस्थाई भी, बालिकाल में श्रील प्रुभुपाद अपने निवास के पास कलकत्ता में भगवान जगन्नात की रथ्यात्रा का उत्सव, अपने सखाउं सहित मनाते थे, इतने बर्शों बाद वे रथ्यात्रा का त्योहार आज भी मनाते हैं, अंतर के वले इतना है कि अब वोह रथ्यात्रा विश्व के बीस बड़े शहरों की प्रमुक्स ठलकों पर सैक्लों, शिश्यों और अतितियों के साथ मनाई जाती है, श्रील प्रभुपात के शब्दों में, लोग अमेरिका निवास्चियों के पीछे भागते हैं, उनका अनुकरन करते हैं, मैं पूरे विश्व का भ्रमन करता हूँ और देखता हूँ, वे गगन चुम्बी अट्टालिकाएं बना रहे हैं, आपके देश का अनुकरन कर रहे हैं, इसलिए यदि आप भगवान श्री कृष्ण भावना को अपनाते हैं, उनका जप करते हैं, भाव विभल होकर हुआ है आप ना चाहे सामने आपार जनसंभू हो या गिने चुन शिष्य या अके ले श्रील प्रभपाद सदाइब एक भक्त के रूप में ही दिखे बली हरी जाई जेक रंगे नमनाए नरहाए ले मादाए रादे मैं बली हरी जाई गौरांग गुले ते जूरे मित्त लिला तरे जूरे गौरांग गुले ते जूरे मित्त लिला तरे जे जला भकती ते कहीं बली श्रील प्रभपाद विश्व के किसी भी भाग में रहें उनकी दिन चर्या नीमित रही प्रातक काल के निर्मल और शांत वातावरन में टहलते फिर विद्यार्थियों और अथित्यों के साथ अंतुरंग होकर समय बिताते थोती और रूलिवादी विचारधारा को छोड़ कर वे अपने विद्यार्थियों को अपना ज्यान और वैचारिक श्रमता बढ़ाने का परामर्श देते हैं तेहलने के बाद श्रील प्रभुपाद भागवत मूर्थी की वंदना करते साश्टांग प्रणाम करते तब श्रीमत भागवतम के किसी श्लोक पर प्रवचन करते अदरिक श्रमाल करते साश्टा प्राख श्रणाम थें। तो योग हैं व्याहाँशचा आपके पास 20 लाग डॉबर हैं मेरे पास 10 हैं आपके आस सौ डॉबर होंगे अर्था सभी के पास कुछ ना कुछ संपत्ति हैं परंत ये कोई नहीं कह सकता उसके पास ही सारी संपत्ति है ये संभव नहीं यदि कोई ये कह सकता है कि उसके पास सारी संपत्ति है तो वो इश्वर है भगवान है यही भगवान श्री कृष्ण ने कहा है इतियास में ऐसा किसी अन्य व्यक्ति ने नहीं कहा भगवान कृष्ण ने कहा है मैं सभी वस्तुओं का रस लेता हूँ और विश्रो में सभी का स्वामी भी मही हूँ ये कौन कह सकता है वही इश्वर है लोसेजिलिस में मध्यान के बाद श्रील प्रभुपाद अपने अतितियों तथा धर्मविदों से मिलते हैं श्रील प्रभुपाद के शब्दों में आपका हम, आपकी संपत्य, आपका परिवार आपकी बैंक में जमाराश या आपकी गगन चुम्बी अटालिकाएं सब ले ली जाती हैं फिर सब समामत, बाहर निकलो यही ईश्वर है, अब ईश्वर समझ में आया आप इस पर विश्वास करें या न करें ईश्वर एक दिन आएगा, आपको ले जाएगा आपकी हर वस्तु ले जाएगा और आप बाहर होगी भगवत गीता में यही कहा है जो ईश्वर पर विश्वास नहीं करते उनके पास मैं मृत्यू बन कराता हूँ और उनका सब कुछ ले जाता हूँ इस पर विश्वास करना पड़ता है जिस तरह मृत्यू सत्य है उसी तरह ईश्वर भी सत्य है इसलिए जब तक मनुष्य पागल नहीं है वो नहीं कहेगा कि इश्वर नहीं है जो इश्वर के अस्तित्तु को न कारता है वो पागल है प्रभुपाद ऐसे व्यक्ति को द्रिश्टिहीन और मूर्ख कहें तो अच्छा है पागल सभी मूर्खताओं का योग है श्रील प्रभुपाद जहां भी होते हैं अपना सारगर्भित लेखन करते रहते हैं सुर्योदय के पूर्वूट कर वे संस्कृत और बंगला के मौलिक गंटों के अनुवाद और उनकी टीका में गंटों व्यतीत करते हैं उनका सरवाधिक महत्वपूर्ण योगदान उनकी पुस्तके हैं श्रील प्रभुपाद देखते हैं छे करोल प्रतियां 28 भाजाओं में वितरित हो रही हैं दर्जनों विश्व विद्यालों के आचार्य उनकी पुस्तकों को आदर्श पाठ्थे ग्रंथों के समान उप्योग मिलाते हैं तथा उन पर प्रशन सात्मक्टी काएं लिखते हैं डॉक्टर जूरा के शब्दों में पाश्यात विश्व को उन्होंने श्री कृष्ण चैतन्य के भक्तिमय दर्शन से प्रथमबार परिचित कराकर एक महत्ट पूर्ण कारी किया है इन पाठ्थे ग्रंथों का परिचाई भी उन्होंने भिन रीत से कराया है मैंने भगवत गीता के अनेकों अनुवाद पढ़े हैं जिनकी व्याख्या अद्वाइत वाद के दर्शन की भाहत अवई यक्तिक है और ये अनुवाद आप इसे प्रथमबार भी कह सकते हैं सच्चे अर्थों में ये भक्तिमय अनुवाद है मेरा विश्वास है कि यही अनुवाद भगवत गीता के वास्तविक अर्थ और उद्देश्य के समी पाता है 1972 में इस्थापित भक्ति वेदांत पुस्तक संस्थान मूलता श्रील प्रभवपात की कृतियों का प्रकाशन करता है ये संसान भारतिय धर्म और दर्शन की पुस्तकों का महन तम वितरक बन गया है श्रील प्रभवपात का श्रिष्टम ज्यान इन पुस्तकों का प्राण है जो हरे कृष्ण आंदोलन का आधार है भविष्य इसका साक्षी होगा कि ये आंदोलन अगले दस हजार वर्षों तक प्रगति करता ही रहेगा 1977 में अपने गिर्टे स्वास्त के बाद भी श्रील प्रभवपात अपनी यात्राएं और शिक्षा का कार्य अनवरत करते हैं फरवरी 1977 विश्व की महंतम तीर्थ यात्रा कुम्भ मेला जो इलाहबाद में होता है शरीर की शितलता के बाद भी श्रील प्रभवपात यहां उपस्थित होते हैं उनके शिश कीर्थन करते हैं और बैक टु गॉड हेट पत्रिका की प्रतियां वितरित करते हैं कीर्थना नंद स्वामी के शब्दों में वस्तुता प्रारंब सही श्रील प्रभवपात ने हमें चेतावनी देजी थी कि वे सदैव हमारे साथ नहीं रहेंगे वास्तों में 26 एविन्यू में अपने कारी के प्रारंब में कुछ माह बाद ही वे बीमार पड़ गए उस समय हम भैभीत हुए थे कि वो तब ही हमारा साथ छोड़ देंगे उन्होंने का मैं फृद्ध हो गया हम किसी भी खशन विदा ले सकता हम तीन बीस और दस वो बीद गया है मैं पूर्व सूचना दे रहा हूं प्रभुबाद इस भ्रांथी में कभी नहीं थे कि वे सदाईव हमारे साथ इस संसार में रहेंगे परन्तु उन्होंने कहा मेरे शिक्षा रहेगी और उन्होंने प्रारंब से हमें अपने शिक्षा की योग्य बनाया प्रशिक्षित किया तथा अपने विक्टित्त का उप कालिन कारिक्रमों में प्रवचन करते हैं स्वास्तिलाब के लिए वे मई में हिमालाई की तराई के नगर रुशीकेश गए कि वहाँ भी वे अपने शिश्यों को शिक्षा देते हैं इसके पर शात अक्टूबर में श्रील प्रभुपाद अपने पुराने निवास प्रंदावन को लड़ते हैं जहां वे अपने अंतिम दिन व्यतीत कर सकें शारीरिक अयोगिता के बाद भी श्रील प्रभुपाद की बवध्यक्षमता सुद्रल है वे अपनी महानकृती श्रीमत भागवतम का अनुवाद तथा टीका लिखाते हैं उस दिन तक जिस दिन तक वे संसार से विदा नहीं लेते श्रील प्रभुपाद कहते हैं सभी अभिनाय है भगवान श्री कृष्ण की महत इच्छा पर गुमना है यही भगवान श्री कृष्ण भावना है 14 नवंबर 1970 श्री श्रीमत एसी मक्ति वेदान्थ स्वामी प्रादुर्व उठो गए वोह दिव्य व्यक्तित्व जिसने अनेक विशयों पर हजारों अर्थ वाले शब्द कहे जिसने हजारों ढंक से ग्यान दिया जिसने हजारों भक्तों को प्रेर ना दी अपने स्वामी भगवान श्री कृष्ण की शर्म में लोट कया भक्तों पर असीम खृपा करने वाले भगवान श्री कृष्ण ने अपने भक्तों को श्रील प्रभुपाद का सामिप्ट दिया अपने कारियों में स्वाधीन भगवान श्री कृष्ण ने यह सामी पिसमाप्त कर दिया फिर भी श्रील प्रभुपाद रहेंगे वे अमर हैं वे अपनी शिक्षा में सदाईव रहेंगे वे अपने अन्युआईयों के हरदय में सदाईव रहेंगे उनके शुबचिंतक बनकर वे सदाईव उनका नियंत्रन करेंगे आरे और नहां है आरे रामा आरे रामा